हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा हमारा sweater है, बेबी sweater, जिसमें ऊपर डक की डिज़ाइन बनी हुई है राउंड शेप में। तो आज के वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस राउंड शेप वाले sweater को बनाने के लिए पहले हमें आगे का पल्ला, पीछे का पल्ला बनाना होगा और दोनों आस्तीन। जब ये चारों पल्ले हमारे तैयार हो जाएंगे तो हमें एक सिलाई पे इन सारे फंदों को कर लेना है, जैसा कि देखिए मैंने यहाँ पे किया है। और अगर आप आगे से खुला रखना चाहते हैं तो ये हमारे सामने की तरफ बटन पट्टी आएगी। और अगर बंद sweater बनाना चाहते हैं तो ये देखिए राउंड शेप वाला एक ही हमारे पास बंद sweater भी है। तो यहाँ एक जो है पीछे का पल्ला और आस्तीन के बीच के भाग को हमने खोल दिया है और यहाँ पे हमारा ये बटन पट्टी बन गया है। तो इस तरह से आप बंद sweater भी बना सकते हैं और आगे के पल्ले को खोल करके खुला कार्डिगन भी बना सकते हैं। आप जैसा पसंद हो वैसे बनाइए, लेकिन जब सारे फंदे जब इकट्ठे हो जाएंगे एक साथ तो हम बॉर्डर के फंदों को छोड़ देंगे, क्योंकि बॉर्डर के फंदे हम बॉर्डर की तरह बनाएंगे। छः फंदे, आठ फंदे जितने भी आप रखते हैं, और उसके बाद के फंदों को हम काउंट करना शुरू करेंगे। और ये सारे फंदे हमारे ट्वेंटी ट्वेंटी के मल्टीपल होने चाहिए। अगर ट्वेंटी के मल्टीपल से ज़्यादा हैं तो आप बीच-बीच में फंदों को घटा दीजिए और उसके बाद इस डिज़ाइन को स्टार्ट करिए। तो हम थोड़े से फंदों में इस डिज़ाइन को बनाकर दिखाते हैं। और देखिए यहाँ पे हमने बेस कलर जो है वो लाइट ब्लू लिया है और उसके ऊपर हमारा बेस कलर डार्क ब्लू हो जाएगा। तो इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो में और देखिए वन हमारा ये डार्क ब्लू आ जाएगा। अब वन हम येलो से करेंगे और इसके बाद हमारा light blue, one two three फंदे लाइट ब्लू से हो गए, येलो कलर से वन टू फंदे येलो, फिर लाइट ब्लू से वन टू थ्री फंदे light blue, one two yellow, फिर हमारा लाइट ब्लू आ जाएगा, वन टू थ्री फंदे लाइट ब्लू, अब डार्क ब्लू से। वन, टू फंदे हम डार्क ब्लू से करेंगे और वन, टू, थ्री फंदे लाइट ब्लू। तो ये एक डिज़ाइन हमारी हो गई। अब देखिए यहाँ पे हम कोई मार्कर या ऊन से, धागे से, किसी से भी एक निशान बना लेंगे। और अब हम इस वन ब्लू से लेकर इस थ्री ब्लू तक की डिज़ाइन को फिर रिपीट करेंगे। और देखिए यहाँ पे वन डार्क ब्लू था और थ्री लाइट ब्लू थे। फिर मैंने मार्कर लगाया था, फिर वन ब्लू से यहाँ से यहाँ तक मैंने फिर रिपीट किया तो ये दूसरा निशान लगा लिया कि इसी को देखते हुए हमें बार बार रिपीट करना है। और फिर देखिए यहाँ पे हमने रिपीट कर लिया तो ये रो वन हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम बैक साइड पे रो नंबर टू पे आ गए और इसमें देखिए अब हमारा सबसे पहले ये डार्क ब्लू आएगा तो वन हम डार्क ब्लू से कर लेंगे, वन टू फंदे लाइट ब्लू, फिर इस डार्क ब्लू को वन टू फंदे ब्लू ही करना है। और अब यहाँ पे वन हम येलो से करेंगे, वन येलो के बाद वन टू फंदे ब्लू, लाइट ब्लू है, वन टू थ्री फंदे yellow, one two blue, one two three फंदे येलो, वन टू ब्लू। इस येलो को वन येलो करेंगे। अब यहाँ पर डार्क ब्लू है तो इसे हम डार्क ब्लू से करेंगे। अब हम इस ब्लू से लेकर डार्क ब्लू से यहाँ तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए ये हमारी रो थ्री आ गई और इसमें सबसे पहले वन हम येलो से करेंगे और वन येलो के बाद हमारा लाइट ब्लू, वन टू फंदे ब्लू, वन टू थ्री फंदे येलो, वन टू फंदे लाइट ब्लू, वन टू थ्री फंदे येलो, वन टू फंदे लाइट ब्लू, वन, टू, अब यहाँ टू फंदे ही येलो के रहेंगे और इस ब्लू को, डार्क ब्लू को हम डार्क ब्लू से करेंगे। और अब यहाँ पे फिर हमारा लाइट ब्लू, वन, टू फंदे लाइट ब्लू और वन, टू फंदे डार्क ब्लू। अब हम वन येलो से लेकर टू ब्लू तक की डिज़ाइन पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए, अब हम रो फोर पे हैं और इसमें अब हमारा डार्क ब्लू और येलो से डिज़ाइन बनेगी। अब इस लाइट ब्लू धागे को हम नहीं यूज़ करेंगे। तो देखिए रो फोर हमारा ब्लू कलर आएगा। वन, टू, थ्री, फोर, फाइव फंदे ब्लू के, येलो कलर से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen और एक फिफ्टीन। अब हम फाइव ब्लू फिफ्टीन येलो पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने रो फाइव, सिक्स और सेवन तीन सिलाइयाँ सेम कलर किया है। फिफ्टीन येलो को येलो और फाइव ब्लू को ब्लू, फिर फिफ्टीन येलो फाइव ब्लू, इस तरह से ही हमारी डिज़ाइन रो सेवन तक बन गई है। और देखिए अब हम रो एट पे हैं और इसमें one, two, three, four, five और एक सिक्स फंदे अब हमारे ब्लू के रहेंगे और one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen और एक फोर्टीन फंदे येलो के। अब हम सिक्स ब्लू फोर्टीन येलो पूरी रो में रिपीट करेंगे और इसमें भी हमें सेम कलर करना है, फोर्टीन येलो को येलो और सिक्स ब्लू को ब्लू। तो देखिए सेम कलर करने के बाद हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से दिख रही है। ये हमारी रो टेन आ गई है और इसमें फंदे हमारे कम होंगे, लेस करना है। तो देखिए कैसे फंदों को घटाना है। ये एक हमने उतार लिया, एक बना, तो ये टू फंदे ब्लू के हो गए। एक और एक, इन दो फंदों का हम एक कर देंगे।
तो ये थ्री ब्लू हो गए, फोर, फाइव, सिक्स फंदे फिर ब्लू के हो गए। अब येलो कलर से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve और एक थर्टीन फंदे येलो के बनाएंगे। फिर हमारा मार्कर आ गया। अब हम यहाँ से यहाँ तक रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर हम रिपीट करके दिखाते हैं कैसे कम करना है। वन, टू फंदे ब्लू के करना है, फिर एक और एक, इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। एक करने के बाद यहाँ थ्री फंदे ब्लू के हो गए, फोर, फाइव, सिक्स फंदे हम ब्लू के करेंगे और थर्टीन येलो। ये one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve और एक थर्टीन। तो देखिए इसी तरह से फंदों को कम करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए अब हम रो इलेवन पे हैं और इसमें सबसे पहले वन हमारा ब्लू आएगा और वन ब्लू के बाद वन, टू, थ्री, फोर फंदे येलो के, वन, टू, थ्री फंदे blue, one, two, three, four, five फंदे yellow, one, two, three, four, five और एक सिक्स फंदे ब्लू के। अब हम वन ब्लू से लेकर सिक्स ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो ट्वेल्व है और इसमें देखिए one, two, three, four, five, six और एक सेवन फंदे ब्लू के, वन, टू, थ्री फंदे yellow, one, two, three, four, five फंदे ब्लू के हो गए, वन, टू, थ्री फंदे येलो और वन हमारा ब्लू। और अब हम इस सेवन ब्लू से लेकर वन ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो थर्टीन और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। तो कैसे करना है, इस ब्लू को ब्लू ही करेंगे और अब येलो को हम येलो से वन, टू, थ्री फंदे yellow, one, two, three, फोर, फाइव फंदे blue, one, two, three yellow और अब देखिए वन, टू, थ्री फंदे ब्लू के करेंगे, फिर एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो ये फोर ब्लू हो गए, फाइव और एक सिक्स फंदे ब्लू के। फिर इसे ही हम रिपीट करेंगे तो इसको इधर कर लेंगे और देखिए रिपीट करेंगे तो इस ब्लू को ब्लू करेंगे, वन, टू, थ्री फंदे yellow, one, two, three, four, five blue को ब्लू किया और वन, टू, थ्री येलो और फिर हमारा ब्लू आएगा वन, टू, थ्री फंदे ब्लू, एक और एक, इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो ये फोर ब्लू हो गए, फाइव और एक सिक्स फंदे ब्लू। तो देखिए इसी तरह से फंदों को कम करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये हमारी रो फोर्टीन है और इसमें भी हमें सेम कलर करना है। ब्लू फंदों को ब्लू कलर से और येलो फंदों को हमें येलो कलर से ही बनाना है। ये हमारी रो फिफ्टीन आ गई और इसमें देखिए वन, टू फंदे हम ब्लू के करेंगे, one, two yellow, one, two, three, four, five फंदे ब्लू के, वन, टू, थ्री फंदे yellow, one, two, three, four, five और एक सिक्स फंदे ब्लू के। अब हम टू ब्लू से लेकर सिक्स ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये देखिए अब हम रो सिक्सटीन पे हैं, जिसमें इस ब्लू को वन ब्लू हमने उतार लिया, वन ब्लू कर लिया है और अब रेड कलर आ जाएगा। तो वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five yellow, blue colour से वन, टू, थ्री, फोर, फाइव फंदे ब्लू के, वन, टू फंदे येलो, वन, टू फंदे ब्लू। अब हम वन ब्लू से लेकर टू ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो सेवनटीन और इसमें देखिए वन, टू, थ्री फंदे ब्लू, वन, टू फंदे येलो, वन, टू, थ्री फंदे ब्लू के रहेंगे। अब येलो कलर से one, two, three, four, five, six फंदे येलो, रेड कलर से वन, टू, थ्री और एक फोर फंदे रेड। अब हम थ्री ब्लू से लेकर फोर रेड तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो एटीन है और इसमें देखिए one, two, three, four red को रेड करेंगे। One, two, three, four, five, six yellow को येलो किया। अब हमारा ब्लू आएगा। वन, टू, थ्री फंदे blue, one yellow, one, two, three, four फंदे ब्लू के। अब हम फोर रेड से लेकर फोर ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नाइनटीन है, जिसमें one, two, three, four, five, six, seven, eight फंदे हमारे ब्लू के हो गए। One, two, three, four, five, six yellow को येलो से करेंगे और देखिए वन हम रेड से करेंगे। वन, टू फंदे ब्लू और वन हमारा रेड। अब हम इस एट ब्लू से लेकर वन रेड तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो ट्वेंटी है और इसमें देखिए वन, टू, थ्री फंदे हमारे ब्लू के। इस रेड को वन रेड करेंगे और अब हमारा yellow. One, two, three, four, five, सिक्स और एक सेवन फंदे येलो के हो गए। वन ब्लू, अब एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे तो टू ब्लू हो गए। थ्री, फोर और फिर एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो अब यहाँ फाइव फंदे ब्लू के। अब इन्हीं फंदों को हमें रिपीट करना है। तो एक बार और रिपीट करके दिखाते हैं। वन, टू, थ्री फंदे ब्लू, इस रेड को वन रेड करेंगे। One, two, three, four, five, six, seven फंदे हमारे येलो के हो गए और सेवन येलो के बाद वन हमारा ब्लू आएगा। एक और एक इन दो फंदों का हमें एक करना है तो ये टू फंदे हो गए। थ्री, फोर, फिर लास्ट के इन दो फंदों का एक कर देंगे तो अब हमारे पास फाइव फंदे ब्लू कलर से हो जाएंगे। तो इसी तरह से फंदों को कम करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। ये हमारी रो ट्वेंटी वन और इसमें देखिए one, two, three, four, five blue को हम ब्लू से करेंगे। वन, टू, थ्री, फोर फंदे येलो, वन ब्लू, वन, टू फंदे येलो, ब्लू कलर से वन, टू, थ्री, फोर फंदे ब्लू। अब हम फाइव ब्लू से लेकर फोर ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो ट्वेंटी टू और इसमें हमें सेम कलर करना है। ब्लू फंदों को ब्लू से बनाना है और येलो फंदों को हमें येलो कलर से। ये हमारी रो ट्वेंटी थ्री और इसमें देखिए one, two, three, four, five फंदे ब्लू के, one, two, three, four, five, six, seven फंदे yellow, one, two, three, four फंदे ब्लू। अब हम फाइव ब्लू से लेकर फोर ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये हमारी रो ट्वेंटी फोर और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। देखिए कैसे करना है। ये वन, टू फंदे ब्लू, इन दो ब्लू का हम एक कर देंगे तो ये थ्री फंदे हो गए। एक ब्लू और करेंगे तो फोर फंदे ब्लू के, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव फंदे येलो, वन, टू फंदे ब्लू, फिर एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो ये थ्री फंदे ब्लू हो गए, फोर और एक फाइव फंदे ब्लू। अब देखिए इसे हम फिर रिपीट करेंगे। वन, टू ब्लू, एक और एक इन दो का एक कर देंगे तो थ्री फंदे ब्लू, एक और करेंगे तो फोर फंदे blue, one, two, three, four, five फंदे येलो, वन, टू ब्लू, फिर एक और एक इन दो फंदों का एक कर देंगे तो थ्री फंदे ब्लू, फोर और एक फाइव फंदे ब्लू। जब हम इन्हीं फंदों को देखिए फिर रिपीट कर रहे हैं तो यहाँ फाइव फंदे येलो के बाद बीच में हमारे नाइन फंदे ब्लू के हो गए। ये हमारी रो ट्वेंटी फाइव और इसमें देखिए one, two, three, four, five blue को ब्लू करेंगे और अब हमारा yellow. One, two, three, four फंदे yellow, one, two, three, four, five फंदे हम ब्लू के करेंगे। अब हम फाइव ब्लू से लेकर फाइव ब्लू तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। और देखिए जब हमने इन्हीं फंदों को फिर रिपीट किया तो फोर फंदे येलो के बाद बीच में टेन फंदे ब्लू के हो गए हैं, फिर फोर येलो है, टेन फंदे ब्लू हैं, फोर येलो। इस तरह से ये पूरी रो हमारी बनी है। ये हमारी रो ट्वेंटी सिक्स और इसमें हम सारे फंदे ब्लू कलर से ही बनाएंगे। जो येलो फंदे हैं वो भी अब हमारे ब्लू कलर से रहेंगे। तो ये पूरी रो ब्लू से बनाकर फिर आपको दिखाते हैं। और देखिए रो ट्वेंटी सिक्स हमने पूरा ब्लू कलर से बना लिया है और अब हम रो ट्वेंटी सेवन पे हैं और इसमें फंदे हमारे कम होंगे। तो कैसे करना है, ये वन, टू, थ्री फंदे ब्लू, फिर एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो ये फोर हो गए, five, six, seven, eight, nine फंदे ब्लू, फिर एक और एक इन दो फंदों का हम एक कर देंगे। तो ये टेन हो गए, इलेवन, ट्वेल्व फंदे ब्लू। फिर इसे ही हम रिपीट करेंगे, one, two, थ्री फंदे हम ब्लू के करेंगे, एक और एक इन दो फंदों का एक कर देंगे तो फोर ब्लू हो गए। Five, six, seven, eight, nine, इन दो फंदों का एक कर देंगे तो ये टेन फंदे हो गए। इलेवन और एक ट्वेल्व फंदे ब्लू के। तो देखिए हमने ब्लू के फंदों को घटाते गए हैं तो हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से बन गई। ये हमारी रो ट्वेंटी एट और इसमें भी हमने सारे ब्लू को ब्लू से पूरी रो बनाई है और इसके साथ ही येलो फंदों को थोड़ी थोड़ी दूर पे फंसाते गए हैं। और अब देखिए हम रो ट्वेंटी नाइन पे हैं और इसमें सबसे पहले वन हमारा ब्लू आएगा और इसके बाद वन हम येलो से करेंगे, फिर one two three four five six फंदे ब्लू और वन हमारा येलो। अब यहाँ से हम सिक्स ब्लू वन येलो पूरी रो में रिपीट करेंगे। देखिए one two three four five six फंदे ब्लू और वन येलो। फिर हम सिक्स फंदे ब्लू के बनाएंगे और वन हम येलो से करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। और देखिए जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ फाइव फंदे ही ब्लू कलर से रहेंगे। और देखिए अब हम रो थर्टी पे हैं तो रो थर्टी और थर्टी वन हम सेम कलर बनाएंगे, येलो फंदों को येलो से और ब्लू फंदों को ब्लू से। तो रो थर्टी और थर्टी वन बनाकर फिर दिखाते हैं। और देखिए यहाँ पे रो थर्टी और थर्टी वन हमने सेम कलर बना लिया है, येलो को येलो और ब्लू को ब्लू से। अब हम रो थर्टी टू पे हैं और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। तो कैसे करना है, देखिए वन टू थ्री फंदे हम बुनेंगे, इन दो फंदों का एक कर देंगे और इस येलो को येलो। फिर वन टू थ्री, थ्री फंदे हम बिनेंगे, इन दो फंदों का एक करेंगे, इस ब्लू को ब्लू और येलो फंदों को येलो से। फिर हम रिपीट करेंगे वन टू थ्री फंदे ब्लू, इन दो फंदों का एक करना है, इस ब्लू को ब्लू करेंगे और येलो फंदों को येलो से। तो इसी तरह से फंदों को कम करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है।
और देखिए, अब हम रो थर्टी थ्री पे हैं। तो रो थर्टी थ्री और थर्टी फोर दो सिलाइयाँ फिर हम सेम कलर करेंगे। बीच के फाइव ब्लू को ब्लू और येलो फंदों को हम येलो कलर से करेंगे। तो स्टार्टिंग का वन हमारा ब्लू है और लास्ट में फोर फंदे ब्लू। ये देखिए, रो थर्टी थ्री और थर्टी फोर हमने सेम कलर बना लिया। अब रो थर्टी फाइव और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। इस ब्लू को ब्लू से उतार लिया और इस येलो को हमें येलो ही बनाना है। और अब देखिए, वन, टू, थ्री फंदे हम बुनेंगे, इन दो फंदों का एक कर देंगे। तो अब फोर हमारे ब्लू से हो गए। इस येलो को येलो करेंगे। वन, टू, थ्री फंदे हम बुनेंगे और इन दो फंदों का एक कर देना है और येलो को येलो से। तो इस तरह से अब हमारे बीच में फोर फंदे ब्लू कलर से हो जाएँगे। ये हमारी रो थर्टी सिक्स और इसमें हमने सेम कलर किया है, येलो फंदों को येलो और फोर ब्लू को ब्लू कलर से। ये हमारी रो थर्टी सेवन और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। तो देखिए इस ब्लू को ब्लू ही करेंगे, येलो फंदों को येलो से करेंगे, वन हम ब्लू से करेंगे, फिर इन दो फंदों का हम एक कर देंगे और इस ब्लू को ब्लू करेंगे। फिर वन हमारा येलो आएगा, वन ब्लू, एक और एक, इन दो फंदों का हम एक करेंगे, इस ब्लू को ब्लू करेंगे और वन येलो को येलो से। तो इस तरह से हमें फंदों को कम किया तो बीच में अब हमारे थ्री फंदे ही ब्लू कलर से रह गए। ये हमारी रो थर्टी सिक्स और इसमें हमने सेम कलर किया है, येलो फंदों को येलो और फोर ब्लू को ब्लू कलर से। ये हमारी रो थर्टी सेवन और इसमें भी फंदे हमारे कम होंगे। तो देखिए इस ब्लू को ब्लू ही करेंगे, येलो फंदों को येलो से करेंगे, वन हम ब्लू से करेंगे, फिर इन दो फंदों का हम एक कर देंगे और इस ब्लू को ब्लू करेंगे। फिर वन हमारा येलो आएगा, वन ब्लू, एक और एक, इन दो फंदों का हम एक करेंगे, इस ब्लू को ब्लू करेंगे और वन येलो को येलो से। तो इस तरह से हमें फंदों को कम किया तो बीच में अब हमारे थ्री फंदे ही ब्लू कलर से रह गए। ये हमारी रो थर्टी एट और इसमें भी हमें सेम कलर करना है, येलो फंदों को येलो और जो बीच में थ्री फंदे ब्लू हैं इसे हमें ब्लू कलर से ही बनाना है।
और देखिए, रो थर्टी एट तक हमारी ये डिज़ाइन बन गई है। और ये देखिए, यहाँ से हमने शुरू किया था और ऊपर हमारे फंदे कम होते गए हैं। और जब हम खुला स्वेटर बनाएंगे आगे का तो हमारी बटन पट्टी रहेगी, और अगर हम बंद स्वेटर बनाना चाहते हैं तो एक साइड से हमें सिलाई करनी पड़ेगी। तो अब इसके बाद हमारा गले की पट्टी आएगी, तो हम गले की पट्टी बनाएंगे। और अगर बड़े बच्चे के स्वेटर में बनाना चाहते हैं इसी डिज़ाइन को, तो इसके बाद चार या छः सिलाइयाँ प्लेन हम ब्लू कलर से बनाएंगे, उसके बाद गले की पट्टी बनाएंगे। तो इस तरह से ये अब हमारा डिज़ाइन जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी ये डिज़ाइन बन के आई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.